Chanakya IAS academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे IUCN की रेड लिस्ट के बारे में, जिसमें हाल ही में हिमालय से 3 पौधे शामिल हुए हैं। हिमालय में स्थित 3 औषधीय पौधों की प्रजातियों ने हाल ही के एक आंकलन के बाद IUCN की संकटग्रस्त प्रजातियों की लाल सूची में जगह बनाई है। IUCN की लाल सूची दुनिया की जैव विविधता की स्थिति के स्वास्थ्य का एक महत्वपूर्ण संकेतक है। यह प्रजातियों के वैश्विक विलुप्त होने के जोखिम की स्थिति के बारे में जानकारी प्रदान करता है और संरक्षण लक्ष्यों को परिभाषित करने और सूचित करने में मदद करने के लिए एक महत्वपूर्ण उपकरण है। जिन 3 प्रजातियों को इसमें शामिल किया गया है उसमें पहला है Meizotropis pellita, जिसे गंभीर रूप से संकटग्रस्त कहा गया है। दूसरा है fritilloria cirrhosa, ये संवेदनशील है। और तीसरा है Dactylorhiza hatagirea, जिसे लुप्त प्राय कहा गया है। अब सबसे पहले बात करेंगे Meizotropis pellita के बारे में। इसे आमतौर पर पटवा कहा जाता है। ये बारहमासी पौधा है जो उत्तराखंड से संबंधित है और एक छोटे से भौगोलिक सीमा में फैला हुआ है। प्रजातियों की छोटी सीमा के कारण इसे गंभीर रूप से संकटग्रस्त कहा गया है। ये 10 किलोमीटर के दायरे में पाया जाता है। वनों की कटाई, आवास विखंडन और जंगल की आग प्रजातियों के लिए खतरा पैदा करती है। प्रजातियों की पत्ती से निकाले गए आवश्यक तेल में शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट होते हैं और यह दवा उद्योगों में सिंथेटिक एंटीऑक्सीडेंट के लिए एक व्यवहार्य प्राकृतिक विकल्प हो सकता है। इसमें दूसरा संकटग्रस्त पौधा है fritilloria cirrhosa. Fritilloria cirrhosa, जिसे आमतौर पर हिमालयन फ्रिटिलरी के रूप में जाना जाता है, ये एक बारहमासी पौधा है और बबलनुमा जड़ी बूटी है। मूल्यांकन अवधि के दौरान इसकी संख्या में कम से कम 30% की कमी पाई गई है। प्रजातियों को इसकी तेजी से गिरावट, लंबी पीढ़ी की अवधि, खराब अंकुरण क्षमता, उच्च व्यापार मूल्य, भारी कटाई के दबाव और अवैध व्यापार के कारण कमजोर के रूप में वर्गीकृत किया गया है। प्रजातियों का उपयोग चीन में न्यूमोनिया और ब्रोंकियल के विकारों को ठीक करने के लिए किया जाता है। पारंपरिक चीनी चिकित्सा में जड़ी बूटी एक शक्तिशाली कफ सिरप के रूप में काम आती है और खांसी को ठीक करती है। तीसरा पौधा है Dactylorhiza hatagirea. इसे आमतौर पर सलाम पांजा के नाम से जाना जाता है। इस प्रजाति को IUCN red list में लुप्तप्राय के रूप में सूचीबद्ध किया गया है, क्योंकि इसके अस्तित्व को निवास स्थान के नुकसान, पशुधन चराई, वनों की कटाई और जलवायु परिवर्तन से खतरा है।
यह अक्सर आयुर्वेद, सिद्ध, यूनानी और अन्य पूरक चिकित्सा प्रणालियों में पेचिश, जठरशोथ, पुराने बुखार, खांसी और पेट में दर्द के इलाज के लिए प्रयोग किया जाता है। अफगानिस्तान, भूटान, चीन, भारत, नेपाल और पाकिस्तान में हिंदुकुश और हिमालय पर्वतमाला पर इस बारहमासी कंद की प्रजातियां पाई जाती हैं। भारत की स्थिति की अगर बात की जाए तो भारत में कुल 1355 प्रजातियां ऐसी हैं जो रेड लिस्ट में शामिल हैं। भारत की भूमि, मीठे पानी और समुद्र में पौधे, जानवरों और कवकों को मिलाकर 9472 से अधिक प्रजातियां हैं, जिनमें से 1355 को लाल सूची के लिए खतरे में माना जा रहा है, जिन्हें गंभीर रूप से लुप्तप्राय, लुप्तप्राय या विलुप्त होने की श्रेणी में माना गया है। IUCN द्वारा साझा किए गए आंकड़ों के अनुसार भारत में विश्लेषण की गई 239 नई प्रजातियों को इस लाल सूची में शामिल किया गया है। इनमें से 29 प्रजातियां ऐसी हैं जो खतरे में हैं। अब हम बात करेंगे IUCN की रेड लिस्ट या लाल सूची के बारे में। International Union for Conservation of Nature की red list of threatened species की स्थापना 1964 में की गई थी। ये दुनिया की जैविक प्रजातियों के संरक्षण की स्थिति का सबसे बड़ा सूचना स्रोत है, जिसमें पशु, कवक और पौधों की प्रजातियों की दुनिया भर से विलुप्त होने की स्थिति की जानकारी समाहित होती है। IUCN red list विश्व की जैव विविधता के स्वास्थ्य के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी भी रखता है। यह जैव विविधता संरक्षण और नीति परिवर्तन हेतु कार्रवाई करने के लिए एक शक्तिशाली उपकरण है। यह प्राकृतिक संसाधनों की रक्षा के लिए महत्वपूर्ण है, जिन्हें हमें बचाना अति आवश्यक है। यह सीमा, जनसंख्या, आकार, आवास और पारिस्थितिकी, उपयोग या व्यापार, खतरे और संरक्षण कार्यों के बारे में जानकारी प्रदान करता है, जो आवश्यक संरक्षण निर्णयों के बारे में जरूरी सूचना देने में मदद करता है। स्विट्जरलैंड आधारित IUCN लाल सूची का निर्माण करने के लिए जिम्मेदार है, लेकिन दिन प्रतिदिन के आधार पर इसे प्रबंधित और संकलित किया जाता है, जो कैम्ब्रिज में स्थित global species programme red list unit द्वारा बनाया गया है। इसमें दुनिया के लगभग हर देश में 16,000 वैज्ञानिकों और 1300 भागीदार संगठनों की जानकारी समाहित होती है। अब हम बात करेंगे उन 8 श्रेणियों के बारे में जो कि रेड लिस्ट में शामिल है। पहली श्रेणी है विलुप्त। किसी विशेष जानवर या पौधे की प्रजाति की विलुप्ति तब होती है जब दुनिया में कहीं भी वह प्रजाति जीवित नहीं होती है। दूसरी है जंगली मगर विलुप्त। तीसरी है गंभीर रूप से खतरे में, इसमें जो जंगली है जिनके विलुप्त होने का अत्यधिक खतरा है।
चौथा है खतरे में, जो जंगली है जिनके विलुप्त होने का बहुत अधिक खतरा है। पांचवें नंबर पर है अति संवेदनशील, जो जंगली है जिनके विलुप्त होने का अधिक खतरा है। छठा है खतरे के पास, भविष्य में इसके खतरे की श्रेणी में जाने की आशंका होती है। जिनके बारे में कम से कम चिंता हो इसमें वे आते हैं जिसे अधिक खतरे वाले श्रेणी में नहीं रखा जा सकता। फिर आता है आंकड़ों की कमी, मूल्यांकन के लिए जिसके आंकड़े उपलब्ध नहीं होते या कम होते हैं। नौवीं श्रेणी में आते हैं जिन प्रजातियों का अभी तक मूल्यांकन नहीं किया गया है। तो जो ये नौवीं श्रेणी है उसको इन श्रेणियों में शामिल नहीं किया गया है क्योंकि इसमें मूल्यांकन नहीं हुआ होता है। इस प्रकार ये 8 श्रेणियां हैं। इसके साथ ही आज का हमारा ये टॉपिक यहीं पर कंप्लीट होता है। हम कल फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। आप हमारे YouTube channel को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much. Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.